डेपिनिशन कहता है इसमें the intersection of two sets set a and set b दोनों पाट का intersection मतलब cutting part को बोलते हैं intersection इंटरसेट करती है तो यह दो circle अगर intersect करती है कहाँ पर a और b of two set of those elements मतलब दोनों point intersect करती है किसी those elements which belong to the both end मतलब जो element उन दोनों में belong करता हो यानि a में ही belong करता हो b में ही belong करता हो उसको बोलते है intersection common point between a and b यह दोनों set का उसको लिखें a intersection b फिर कहता है symbolically उसको लिखा जाता है the right like this a intersection b equals to such that x such that x belongs to a and x belongs to b ठीक है इसको बोलते है symbolically the saddened portion in figure this इस figure का नाम है figure number 1.5 इसके saddened part को बोल रहा है a intersection b को symbolically इसको बोलते है इसका यह मतलब है mathematically का मतलब यह है a intersection b मतलब x such that x belongs to a and x belongs to b and now x भी a मिला ही करना चाहिए और x भी b मिला ही करना चाहिए और दोनों का जो common part है वो आगे बरते है if a and b are the two sets such that अगर कहता है a and b if a and b are the two sets the two sets such that such that such that such that a intersection b is equals to 5 मतलब दो सेट ऐसा सेट हो जो दोनों में कोई common point हो ही ना तो उसको क्या बोलेंगे हम लों empty set मतलब उसकी value क्या हो जाए 5 हो जाए जब उसके बिसमें कोई common part नहीं मिले इसा भी हो सकता है एक्जांपल के तोड़ते मालो एसेट में element दे रखाओ one three और five और b set क्या बोले two four और six दोनों के बीच में कोई common number ही नहीं तो उसके से बोलेंगे a intersection b की value हो जाएगी five इसका मतलब हुआ आंसर तो होगा हमें साथ कुछ नहीं होने का मतलब क्या हुआ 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 है यह बात हुई आगे बढ़ते हैं एक्जांपल के तोड़ पर अच्छा इजो पाई आप बचते हैं इसको पूल रहा है फाई इसी फाई को बोलते हैं disjoint set उसकेस में उसकेस में that the a and b the a and b are called as disjoint set कि अगर दोनों में कोई common नहीं मिल रहा है मतलब दोनों के बीच में common नहीं मिलने के करण अगर फाई मिलता है answer उसकेस में बोलते हैं दोनों सेट की value को बोलते हैं disjoint set का नाम कहला है disjoint set तो बोलेगा disjoint set कब बनता है तो हम बोलेंगे जब दोनों सेट के बीच में कोई भी common value नहीं मिलती है तो ऐसे सेट को बोलते हैं disjoint set जोखी set a को बोले disjoint set set b को भी बोलते है disjoint set set यह हो गया a यह हो गया b समझ गे बात को कि आवा के बोलता है हाँ because there are no element which are common in a and b वादर इस दोनों में हम लोगे यह देखा कि कोई भी common part इसमें कुछ भी नहीं मिल रहा है ठीक है अगर हम इसके लिए अगर वेंट डियाग्राम रोग करेंगे वादर इस particular case के लिए तो क्या बोलेंगे कि एक circle a ये है एक circle ये भी है ये set a है ये set b है इन दोनों का intersection बोलेंगे वो 5 है उस case में बोलेंगे जब इसका मतलब क्या हुआ इनका common set की value 5 हुई और बोलेंगे set a and set b are called in disjoint set these two sets are called at disjoint set disjoint set disjoint set disjoint set के के है बोलेंगे इस कह ए् difficult to हुआ है नॉइस है आज है थुरा सा इंपोरेंट पॉल आ गया तो अब फुरा सुन लोग बाहर थेलाओ अभी जो पॉल आया था वो तुम से रेटिर भी है और तुम जैसे बहुत लोगों के लिए रिलेटिट है इस मैसेज को हम चाहते हैं सब लोग तो पहुंचे तुम लो लोग जीओ फाइवर पहले जो मैंने लिया था तो वह वन मंत का प्लाइन था तेक है उस मन मंत के प्लाइन में क्या था कि सिर्फ एक मैने के लिए आपको फ्री सब्सक्रिप्शन था और फिटिन हंडिट चार्ज इसमें को सेटप करता था अब इसको क्या कर दिया गया है आप यह क्या रहा है कि एक ही बार जो आप सब्सक्रिप्शन लीजेगा वन मंत का न था उसको बढ़ा दिया गया है दो मंत के लिए इंदे सेम क्राइज में आप समझो कि कितनी पॉर्फ बढ़ा दिया है मतलब भीयों से मिलए पागल हो रहे हैं मतलब लोगों को कैसे लेन करने के चकड़ में छूट पर छूट दिये जा रहे हैं कले पता नहीं है वो क्या था कले वो डिसीजन लिया गया है अच्छा आगे आगे भईया आगे अजया में चूप झार करने कर दम में हैं अजया 35 शесп2 म कि остр खं। प्रूश टतूश शाल में हैは क्या आगे Nacional